मतलब Fungus क्या है? Fungus एक तरीके का एक, मैं कहना चाहूं तो ये अगरबत्ती के लिए कोरोना वायरस है। <clears throat> कहीं भी एक छोटा सा Fungus लगा एक अगरबत्ती में तो वो पूरे कार्टून को खा जाता है। तो सबसे पहले कारण मैं बताता हूं कि Fungus kyon lagta hai. Fungus लगने का कारण है, काफी सारे अलग अलग तरीके अपनाते हैं। कोई बोलता है डीपी ऑयल डालो, नहीं कोई बोलता है कि ऐसे कुछ ऐसे पाउडर्स होते हैं, ऐसे केमिकल्स होते हैं जिससे Fungus नहीं लगता तो वो डालो।
देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।
सो फिर जो है काफ़ी सारे लोगों के काफ़ी अलग अलग सवाल आ रहे थे कि सर अगरबत्ती सूख नहीं रही है। बारिश की शुरुआत होते ही एक सबसे बड़ा चैलेंज और सबसे बड़ा प्रॉब्लम है भाई अगरबत्ती को सुखाना, और यही चीज़ें जो है नहीं हो पाती और इसके साथ साथ हो जाती है एक बड़ी प्रॉब्लम, क्योंकि सप्लाई चेन थोड़ा सा रुक जाता है। दूसरी चीज, माल अगर सूखेगी नहीं तो फिर आगे तैयार नहीं होगा, प्रोसेस नहीं हो पाएगा और इसके साथ साथ एक नुकसान भी देखने को मिलता है। और ये काफ़ी सारे क्वेश्चन थे क्योंकि बारिश ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से 1.5 से 2 महीना हो गया, कंटिन्यू बारिश हो ही रही है, क्योंकि सावन का अभी महीना चल रहा है तो बारिश तो होनी है। बट हम क्या करते हैं, हम इसके जो है इस आने वाले टाइम को टाइम से पहले प्रिपेयर नहीं होते कि भाई होगा ना, जब तक होगा बारिश होगा देखेंगे। अब जब बारिश हो जाती है तब हम लगते हैं रोने कि सर अगरबत्ती नहीं सूख रही है। और काफ़ी सारे ऐसे कस्टमर्स और ऐसे जुड़े हुए लोग, अभी देखो मेरे पास अगरबत्ती थी, डस्ट आ रहा है इसमें, ये यहीं की अगरबत्ती थी जो कि खुले में थी। तो मुझे लगा यार मेरे पास ये चीज़ें लगी हुई है और लोगों को अगर एक छोटा सॉल्यूशन अगर मिल जाता है तो उनके लिए भी हेल्पफुल रहेगी। वैसे वीडियो बनाने का टाइम नहीं था, बट इस वीडियो में मैं कुछ ऐसी चीज़ें बताता हूं जिससे आप Fungus से बच सकते हैं। सीधा सा मसला ये है इस वीडियो का। तो करते हैं वीडियो की शुरुआत। और इससे पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि Agarbatti business से रिलेटेड ऐसी कुछ इंफॉर्मेशन आपको हमारे चैनल के थ्रू मिलती रहेंगी। तो चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि आने वाले न्यू अपडेट्स आपको जल्दी से मिलते रहें। तो चलते हैं भाई हमारे सबसे बड़े प्रॉब्लम्स की ओर। मतलब Fungus क्या है? Fungus एक तरीके का एक, मैं कहना चाहूं तो ये अगरबत्ती के लिए कोरोना वायरस है। थोड़ी सी हंसी आएंगी लेकिन सही बता रहा हूं, ये कोरोना वायरस है। <clears throat> कहीं भी एक छोटा सा Fungus लगा एक अगरबत्ती में तो वो पूरे कार्टून को खा जाता है, और अगर बोरी में भर के रखें तो पूरा बोरी का माल ही पूरा Fungus लग जाता है। आपने देखे होंगे। और मेरा तो 5-6 साल 6-7 साल का एक्सपीरियंस है, तो वो चीज़ें मैं आपको गारंटी के साथ बता सकता हूं। अगर आप पुराने होंगे इस फील्ड में, Agarbatti business में, या फिर आप मैन्युफैक्चरिंग काफ़ी टाइम से कर रहे हैं तो आपको तो मालूम होगा ही, क्योंकि Fungus लगना मतलब अगरबत्ती 75% डैमेज, और इससे खाली Black Agarbatti ही बच पाती है। बाकी आपका कोई भी बना हुआ जो है प्रोडक्ट हो, चाहे अगरबत्ती की मैं बात लूं, Color Agarbatti हो गया, धूप कोन स्टिक्स, जो पाउडर से रिलेटेड अगरबत्तियां हैं, या फिर ऐसे प्रोडक्ट हैं, या फिर धूप कोन, समरानी, ये सारी चीज़ों में तो भाई इनके लिए 100% कोरोना वायरस है। ब्लैक थोड़ा बच जाता है, ये बिल्कुल नहीं बचता, ये बर्निंग इशू कर देगा, या फिर फ्रेगनेंस पूरी तरीके से अगर आपने डीप करके रखें तो भी खत्म हो जाएगा, और जो है हमारा अच्छा खासा जो है नुकसान हो जाता है। तो सबसे पहले कारण मैं बताता हूं कि Fungus kyon lagta hai. Fungus लगने का कारण है अगरबत्ती टाइम से नहीं सूख पाना, और नहीं सूखने का कारण क्या है कि उन्हें प्रॉपर एयर जो है नहीं मिल रहा है, या फिर ऐसे कुछ टेम्परेचर नहीं मिल रहे हैं जिससे अगरबत्ती आसानी से सूख पाए। और यहीं पे होती है गलतियां, अगरबत्ती टाइम से पहले नहीं सूखती और उसमें धीरे धीरे Fungus जो है चढ़ना चालू हो जाता है, और वो Fungus इस तरीके से चढ़ता है कि भाई पूरी अगरबत्ती पूरी तरीके से खराब कर देता है। अभी कुछ एग्जाम्पल है मेरे पास, आप देख रहे हो, इसमें Black Agarbatti है, ब्लैक भी लगभग लगभग हमें देखने को ऐसा मिल रहा है कि ये व्हाइट हो चुकी है। ये मेरा बेस जो है फ्रेगनेंस टेस्टिंग के लिए हम लोग रखते हैं एज अ ग्लास में, उसी का अभी जस्ट मैंने ये निकाला है और उसमें नई अगरबत्ती रखी हुई है। अभी देखो आप इसमें से पूरे के पूरे डस्ट निकल रहे हैं और ये Fungus लगा हुआ है पूरा कंप्लीट। और दूसरी चीज क्या हो जाती है, हम कुछ चीजें और ध्यान नहीं रख पाते। भाई माल बन गया तो पड़े ही रहता है वो, और उसके कारण जो है इसमें भी Fungus चढ़ता है। तो सबसे पहले कारण हो गया कि हमारी अगरबत्ती सूख नहीं पाती। दूसरा चीज, अच्छी पैकिंग नहीं हो पाती। हमने माल बनाया, किसी कोंटे में पड़ा है वो, किसी रूम में रखा है वो रखे रखे ही उसमें Fungus चढ़ जाता है। और जो है आगे मैं बोलना चाहूँ तो कुछ यही 3-4 कारण है। अब इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है? Fungus तो लगना ही है, बारिश के टाइम में लगेगा ही। तो हम क्या करते हैं, हम काफ़ी सारे अलग अलग तरीके अपनाते हैं। कोई बोलता है डीपी ऑयल डालो, नहीं कोई बोलता है कि ऐसे कुछ ऐसे पाउडर्स होते हैं, ऐसे केमिकल्स होते हैं जिससे Fungus नहीं लगता, तो वो डालो। और न जाने तमाम ऐसे हटकंदे जो है हम अपनाते रहते हैं कि भाई क्या ऐसे डाला जाए जिससे अगरबत्ती Fungus से बच जाए। ये सही बताऊं तो इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। इसका सिर्फ एक सॉल्यूशन है कि ये टाइम से सूखना चाहिए, मतलब ड्राई होनी चाहिए। इसके लिए क्या है, वही आपका Drayer fan है। Drayer fan आप यूज़ करो। काफ़ी सारे लोग Drayer fan को अफोर्ड नहीं कर पाते। वैसे मैंने पिछले वीडियोस में, पिछले मतलब एक महीने पहले की बात है, हमने कुछ मशीन के ट्रायल वीडियोस भी डाले हुए थे, काफ़ी सारे कस्टमर्स को हमने ये ड्रायर भी सप्लाई किया था। तो उस तरीके की जो सिस्टमेटिक ड्राई है, Drayer fan जो है वो आप यूज़ कर सकते हो। इसके साथ साथ भाई Drayer fan भी यूज़ करें उसके बाद भी नहीं सूख रहा है तो एक बड़ा क्वेश्चन ये होता है। और इसमें इसके लिए क्या कर सकते हो आपकी किसी भी तरीके से अगर आपके जो ग्राउंडिंग एरिया है जहां आप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं वहां सनलाइट पड़ता है, भाई तो बारिश में बहुत कम सनलाइट निकलते हैं, तो कहीं टाइम मिले तो प्रॉपर उसे थोड़ा सा सनलाइट के नीचे रख के, मतलब सूर्य जो हमारा धूप जहां से निकल रही है वहां रख के थोड़ा सा उसे ड्राई कर सकते हो, तो इससे एक बचा जा सकता है। और ये सारी चीज़ें 100% ड्राई हो जाने के बाद, 100% नहीं होती, 90% जो है थोड़ा सा इसमें मॉइस्चर रहता ही है, बट उससे कोई इशू नहीं है, उतना चल जाता है। और आगे बस मैं यही बोलना चाहूँगा कि इसके पीछे आप ज़्यादा दिमाग मत लगाइए कि हम ये डालेंगे तो ठीक हो जाएगा, ये केमिकल मिलता है ये डालेंगे तो ठीक हो जाएगा। कई लोग बोलते हैं डीपी ऑयल डालो तो भी ठीक हो जाएगा, प्रीमिक्स में डीपी ऑयल मिलाने से Fungus नहीं लगता। ये सब झूठ मूठ की बातें हैं, इससे कोई सॉल्यूशन आपका नहीं मिलने वाला है। इसके लिए बस वही मैं चीज़ें मैं आपको बताया कि प्रॉपर सूखना चाहिए। अगर आपके पास सिस्टम नहीं है तो नॉर्मल Drayer fan आप चलाओ, उसके लिए भी आपके पास ऑप्शन नहीं है तो या तो प्रोडक्शन बंद कर दो या तो सनलाइट के भरोसे आप काम करते रहो। मतलब जब धूप निकले तो माल बना तो सूख गया, और जब नहीं निकले तो बंद। तो ये ज़्यादातर जो है सिंगल डुअल मशीन जो रखे हुए हैं, एक या दो मशीन से काम कर रहे हैं, उनके लिए ही ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। जो नए लोग होते हैं उनके लिए प्रॉपर थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, बट वो जैसे जैसे काम में आगे फील्ड में जाते जाते प्रिपेयर होते जाते हैं, उनको चीज़ें समझ में आती जाती हैं। तो कुछ इस तरीके से है। तो इस अगरबत्ती वाले कोरोना वायरस से आप इसी तरीके से बच सकते हैं और इसका और कोई ऑर्डिनरी सॉल्यूशन नहीं है। तो मैंने जो प्रोसेस आपको बताया वो चीज़ें आप फॉलो ज़रूर कीजिए। नॉर्मल फ़ैन हो गया या फिर किसी भी तरीके का नॉर्मल Drayer fan हो गया, वो यूज़ करें। सनलाइट का भी थोड़ा सा यूज़ आप करें और आपकी अगरबत्ती ख़राब नहीं होगी। और हो सके तो Color Agarbatti, वाइट अगरबत्ती और पाउडर से कैटेगरी अगरबत्ती जो है ना, उसे आप कम ही बनाएं।